पुराने MonsterVerse के फैंस को Godzilla के उस Evil Clone के बारे में पता है जो कभी Space से आया था लेकिन नए फैंस को उस Abomination के बारे में कुछ नहीं पता है एक Destructive Force जिसे कभी Godzilla के DNA से ही बनाया किया था और उस Monster का नाम है Space Godzilla Godzilla के History का One of the Most Powerful Enemy MonsterVerse में दिखाया गया एक के पेंटिंग में हम लोगो इस Monster का एक जहलक मिलता है जिसने उस Ancient Titan War में भी Participate किया था Kongs के लिए वो एक ऐसे Threat के जैसा था जिस Nightmare को वो हमेशा याद रखना चाहते थे और इसी रिजन से वो इस Godzilla के पेंटिंग को अपने Temple पर रखते हैं ताकि उनके Next Generation को इस Destructive Force के बार में पता हो एक Godzilla जिसके पास Wings है और वो आसमान से अपना कहर बरसाता है अभी इस पेंटिंग में हम लोग आसमान को भी देख सकते हैं लेकिन हालोड पर तो कोई आसमान है ही नहीं तो शायद ये पेंटिंग सर्फस वर्ल का है और जैसे कि ये पेंटिंग मॉस्टर वर्स में एकसिस्ट करता है तो Space Godzilla भी एकसिस्ट करता है जो शायद फ्यूचर का कोई थ्रेट बन कराएगा लेकिन जो भी ये ओरिजिनल टोहो उनिवर्स की हिसाब से इस मॉस्टर के ओरिजिन को हम लोग आज फाइंड आट करने वाले हैं तो बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं कुछ लोग के हिसाब से Space Godzilla हेसे के मॉस्टर वर्स का सबसे ग्रेटिस टाइटन है और शायद इसी रीजिन से ये क्लासिक फैन्स के लिए अब तक फैन फेवरेट बना हुआ है इस टाइटन का First Appearance होता है 90's में एक ऐसा टाइटन जो गॉंसिला के Flesh और Blood से बना हुआ है लेकिन उसका मोटिव Evil होता है अगर इसके Real Origin की बात की जाए तो फिर Toho King Ghidorah के एक Superior Version को बनाने वाला था जिसका नाम होता Emperor Ghidorah लेकिन Ghidorah को बहुत पार यूज़ किया गया था Ghidorah, King Ghidorah, Mega King Ghidorah, Shin King Ghidorah, Monster X या फिर Kaiser Ghidorah और और एक version इस character के value को गिरा रहा था तो इसी reason से Toho का team एक नया monster बनाने का decide करते हैं और ऐसे हम लोगो को मिलता है Space Godzilla लेकिन इस character के बहुत सारे characteristics King Ghidorah से similar थे जैसे कि उसका flight ability team अभी Godzilla के crystal version को बनाना चाहते थे कुछ designs के हिसाब से उसके पास wings भी थे और कुछ designs के हिसाब से वो एक ship shipter भी था लेकिन final design के हिसाब से वो Godzilla का एक upgraded version था जो Godzilla से बहुत ज्यादा massive था क्योंकि उस time पर इस Godzilla का height था 393 feet और weight 80,000 ton Godzilla के history का सबसे heaviest monster क्योंकि अपने asteroid form में उसका width होता है 823 feet और weight होता है 720,000 ton अगर design की बात की जाए तो फिर ये Godzilla के traditional look से बहुत अलग दिखता है जहाँ पे Godzilla के पास रहते हैं dorsal blades वहीं space Godzilla के पास होता है ये massive crystals जो उसके power source है space Godzilla के साथ बायोलेंटे का भी एक connection है filmy origin के हिसाब से Godzilla का DNA space के एक black hole के अंदर चला जाता है बायोलेंटे को बनाया गया था Godzilla के DNA से अभी Godzilla जब उसे खतम करता है तब उसके essence उरकर space में चले जाते हैं और तब वो एक black hole से बहुती powerful energies को absorb करने लगते हैं जो essence धीरे धीरे hard होकर crystal like form लेते हैं और फिर वो form evolve होकर बनता है space Godzilla Godzilla के cells और bio lander के essence से बना हुआ एक destructive force जिसका motive होता है Godzilla को खतम करकर अर्थ पर अपना domination create करना और इसी reason से वो अर्थ की तरफ बढ़ने लगता है अपने रस्ते में आये हुए NASA के satellites को वो destroy करता है और फिर उसका next target होता है humanity लेकिन humans भी retaliate करते हैं वो space में अपने एक मेका काईजू को भीजते हैं जिसका नाम होता है मोगेरा और उसका motive होता है उस space Godzilla को रूखना लेकिन space Godzilla उसे space में ही destroy कर देता है और अभी वो Godzilla के home island पर land करता है चहांपे उसे मिलता है मिनीला सनब Godzilla Godzilla की DNA से बनने की वज़े से वो मिनीला को अपने बच्चे के जैसे ही देखता है लेकिन जो भी हो Godzilla का motivator पर clear होता है अपने evil clone को destroy करना और अपने kingdom को बचा कर रखना और यही पर हम लोग space Godzilla की powers को fitness करते हैं वो अपने telekinetic powers का use करके मिनीला को एक crystal tomb के अंदर केहत कर देता है फिर वो अपने crystal fortress को build करता है जापे उसका power और भी ज्यादा enhance हो जाता है लेकिन finally Godzilla और मोगेरा का एक upgrade version एक साथ team up करते हैं और फिर ऐसे ही वो space Godzilla को defeat करते हैं space Godzilla कोई physical power house सो नहीं था और ना ही वो कभी बनना चाता था क्योंकि उसके पास varieties of powers थे जैसे कि उसका photon shield जो अपने opponent के attacks को उसी opponent के direction में भेज देता है टेली काइनेटिक power, photon wind blast, gravity tornado और उसका flight ability जैसे वो space में भी जा सकता है फिर geokinesis जैसे वो अपने आसपास के इलाके को transform कर सकता है अपने हिसाफ से ढाल सकता है ताकि वो इसे एक shield की तरह यूस कर सके वो इन crystal से अपने enemies के उपर attack कर सकता है और फिर उसका powerful corona beam जो उसे Godzilla की universe का one of the most powerful काईचू बनाता है लेकिन इतने powerful monsters के पास कुछ weakness भी है जैसे कि वो इतना ज्यादा heavy है कि उसे move करने में थोड़ा time लगता है और वो कोई physical fighter नहीं है वो बस एक power house की जैसा है जिसके उन crystals को अगर destroy कर दिया जाए तो फिर उसके पास और कुछ नहीं बचता है और शायद इसी reason से वो Godzilla और Mugaira के combine power से कमजोर पर जाता है लेकिन monsterverse में जैसे कि ये game painting exist करता है तो शायद कोई Godzilla इस piece से आया था लेकिन उसके साथ क्या हुआ ये एक mystery है तो यही है वीडियो Godzilla के उस evil clone के बारे में जो कभी this piece से आया था वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताना और मिलते हैं आफसे अगले वीडियो में till then take care and peace out